अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel home style food with me Waheeda. आज हम बनाएंगे baigan ki sukhi sabji. फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी, बहुत मज़े की बनती है रेसिपी, आप ज़रूर ट्राई करके देखें। तो अगर रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए baigan ki sukhi sabji किस तरह से बनाते हैं देख लेंगे। तो सबसे पहले कढ़ाई चूल्हे पर चढ़ा दिया है, कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने देंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे और तीन तीन टेबल स्पून के जितना ऑयल ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि हम बैगन इसी में ही, तेल में ही अच्छे से फ्राई करके गला लेंगे, पानी ऐड नहीं करेंगे। इसके लिए तेल की क्वांटिटी मैंने थोड़ा ज़्यादा रखा है। तेल को अच्छे से गर्म होने के लिए रख देंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के जितना राई और हाफ टी स्पून के जितना ही ज़ीरा इसमें ऐड करेंगे। राई और ज़ीरे को अच्छी तरह से चटकने देंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे करेपक, सात से आठ कलियाँ लहसुन की कुचल के मैंने डाला है और ग्रीन चिलीज़ को इस तरह से मैंने तोड़ के डाला है। ग्रीन चिलीज़ और साथ में रेड chilly powder भी हम डालेंगे फ्रेंड्स। तो इसके लिए आप स्पाइसेस आप अपने हिसाब से रख लें। अगर आप चाहें तो ग्रीन चिलीज़ को टोटली स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमें गार्लिक को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इतना ही। इसको थोड़ा सा आधे एक दो तीन सेकेंड के लिए इसको सौते कर लेंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे चॉप किया हुआ बैगन। बैगन ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स यही लेना है बोल के, जो भी लंबे बैगन आते हैं ग्रीन वाले, एक प्लांट भी आप ले सकते हैं। जो भी आप बैगन ऐड करना चाहते हैं वो आप इसमें ले सकते हैं। और फिर इसमें ऐड किया है मैंने थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। chilly powder ऐड कर रही हूँ मैं, Kashmiri red chilli powder add किया है मैंने क्योंकि मेरे जो ग्रीन चिलीज मैंने ऐड किया है वो तीखी वाली थी, इसके लिए यहाँ पर कलर के लिए मैंने ऐड किया है कश्मीरी रेड chilly powder. और फिर इसमें हाफ टी स्पून के जितना मैंने ऐड किया है coriander powder. इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर जो भी हमने सूखे मसाले ऐड किया है वो अच्छे से भूनना है फ्रेंड्स। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। जो भी बैगन का पानी है और जो ऑयल इसमें है उसी में ही बैगन अच्छे से गल जानी चाहिए। उसका अच्छा कलर, अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने कवर कर दिया है कढ़ाई को और अच्छे से इसको पका लेंगे। बीच बीच में इसको एक से दो बार चेक करेंगे, अदरवाइज़ नीचे से जलने लगेगा। तो इसके लिए बीच में एक दो तीन बार इसको इस तरह से ढक्कन हटाकर मिक्स करते रहेंगे। तो यहाँ पर मैंने फिर से एक बार ढक्कन हटा के इसको इस तरह से मिक्स कर लिया है। फिर से इसको कवर करके बैगन गलने तक पका लेंगे।
तो चलिए फ्रेंड्स, फिर से ढक्कन हटा के चेक कर लेते हैं। बहुत ज़बरदस्त बैगन की रेसिपी तैयार हुई है। बहुत इजी, बहुत टेस्टी बनती है। आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको बहुत पसंद आएगी रेसिपी ये। मेरे चैनल पर मैंने बैगन का, बैगन की चटनी, बहुत सारी रेसिपीज़ बैगन के रिलेटेड मैंने डाला है। आप चाहें तो ज़रूर जाके चेकआउट करें, या फिर मैं इसको लिंक को डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बिना पानी ऐड किए बहुत ही कम मसालों में हमने बहुत बेहतरीन सूखी सब्ज़ी बैगन की तैयार कर लिया है। इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स और इसको कर लेंगे डिश आउट। ना तेल देखिए ज़्यादा हुआ है ना कुछ, बहुत अच्छे से सब्जी, बहुत अच्छे से सब्ज़ी तैयार हुई है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बन के तैयार हुई है हमारी baigan ki sabji. आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको बेहद पसंद आएगी रेसिपी।
तो ये
Baigan ki sukhi wali sabji आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें फ्रेंड्स। मिलती हूँ मैं आपसे अगली रेसिपी में, तब तक अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिए। Thanks for watching.